Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको 4 टक्स ब्लाउज़ के बारे में डिटेल्स में बताऊंगी। जब भी हम 4 टक्स ब्लाउज़ की कटिंग करते हैं तब आपको क्या करना है, पहले तो इसकी मेजरमेंट लेनी है। जब हम मेजरमेंट लेते हैं तो यहाँ पे आपको लंबाई जो है इस तरीके से लेनी पड़ती है। ये देखिए लंबाई जो है यहाँ पे हमारा शोल्डर आता है और यहाँ पे हमें पूरी लंबाई नापनी पड़ती है। तो जितनी हमारी 12 इंच लंबाई है तो इसमें हमें 13 इंच लेनी है, 1 इंच एक्स्ट्रा लेना है और जो बैक साइड की पट्टी होती है फोल्ड पट्टी वो अलग निकालनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको चेस्ट का 1/4 लेना है। यहाँ पे आप चेस्ट का 1/4 निकालोगे तो जब हमारी ये बटन होल रहते हैं इस साइड से आपको चेस्ट का 1/4 लेना है। 9 इंच हमारा चेस्ट का 1/4 है। कमर का नाप जो है वो हमारा 8.5 इंच है। उसके बाद यहाँ पे आपका शोल्डर जो है शोल्डर लेना है। जैसे डीप गला होगा तो 2.25 इंच पे आपको शोल्डर रखना है, गले का आपको नाप लेना है और उसके साथ साथ आपको क्या करना है, सवा दो इंच पे आप गला रखोगे तो उसके आगे आपको क्या करना है, इस तरह से ये शोल्डर जो है वो नापना है। 2.5 इंच शोल्डर आता है तो आपको तीन सवा तीन इंच इसमें लेना है। इससे क्या हो जाएगा, यहाँ पे पाइपिंग में भी चला जाता है सिलाई और यहाँ पे भी इस साइड में भी आपकी थोड़ी सी स्लीव जॉइंट होती है, वहाँ पे भी आपकी सिलाई, सिलाई में कपड़ा जाता है। तो इसीलिए आपको क्या करना है, आधा या पौन इंच आपको एक्स्ट्रा रखना है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, स्लीव्स की लंबाई नापनी है। तो यहाँ पे आपको शोल्डर के सामने बिल्कुल लंबाई लेनी है। 9 इंच इसकी लंबाई आती है और इसका बॉटम है 5 इंच। अब देखिए 4 टक्स ब्लाउज में आपको क्या करना है, जब भी आप ब्लाउज लेते हैं आपको क्या करना है, इस तरह से रखना है और जैसे आपको ब्लाउज जितना चाहिए उतना ही जैसे जैसा है वैसा ही चाहिए होता है। तो आपको क्या करना है, शोल्डर से यहाँ तक जो क्रॉस पट्टी हमारी है यहाँ तक हमारा कितना आता है, 10.5 इंच। तो 10.5 इंच आता है तो इसमें आपको 2 इंच प्लस करना है। 2 इंच क्यों प्लस करेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपका क्वार्टर क्वार्टर इंच दब जाता है, यानी कि आधा इंच इसमें दब जाता है। यहाँ पे आपका आधा इंच जैसे शोल्डर में चला जाता है। यहाँ पे हम क्रॉस पट्टी जो बढ़ाते हैं, क्रॉस पट्टी जो लगाते हैं, इसमें भी सिलाई में चला जाता है। तो ये पूरा सिलने के बाद जैसे आप यहाँ से 10.5 इंच है तो आप 10.5 इंच लेंगे तो ये पार्ट जो है ऊपर के साइड में चला जाएगा और नीचे का जो पार्ट है वो बड़ा हो जाएगा। तो इसीलिए आपको क्या करना है, यहाँ तक हमारी क्रॉस पट्टी जहाँ तक आती है यहाँ तक आपको नापना है और ये जो ऊपर का पार्ट है इसकी लंबाई बढ़ानी है और क्रॉस पट्टी जो है वो नाप के लेनी है। जैसे यहाँ पे ये है 2.5 इंच की तो आपको 3 इंच लेना है, आधा इंच आपका सिलाई में चला जाएगा और इस साइड में आपका 2 इंच है तो 2.5 इंच लेना है। सिलाई में ज़्यादा जाता होगा तो आपका मार्जिन जो है वो एक्स्ट्रा लेना पड़ता है। तो इसीलिए आपको इसका ध्यान देना है कि ये जो है ये आपको नाप के लेना है और यहाँ से यहाँ तक आपको क्रॉस पट्टी जो है वो चेक करनी है। उसके बाद क्रॉस पट्टी तक आपको नाप लेना है और इसमें आगे के साइड में आपको 2 इंच दो या ढाई इंच आप एक्स्ट्रा लेंगे तो ये सिलाई में चला जाता है। सिलाई में जब चला जाता है तो यहाँ पे आप टक्स पॉइंट लेने के बाद जैसे इसकी लंबाई जो है वो कम होती है। लंबाई कम होने के कारण बैक और फ्रंट साइड जो है वो कम ज़्यादा होती है। तो इसीलिए आपको क्या करना है, फ्रंट साइड में आपको एक्स्ट्रा रखना है और यहाँ पे आपकी जो क्रॉस पट्टी होती है वो नाप के आपको एक्स्ट्रा लेनी है, उसमें भी आपको मार्जिन लेना है लेना है। तो यहाँ पे आपको जैसे शोल्डर का तो मैंने बता दिया, सवा दो इंच पे गले का मार्किंग करना है और जितना आपका शोल्डर आता है उसके आगे आपको शोल्डर लेना है और उसमें आपको आधा या पौन इंच एक्स्ट्रा रखना है सिलाई के हिसाब से। उसके बाद ये भी मैंने बताया है, क्रॉस जो टक्स हमारे आते हैं, ये टक्स पॉइंट जो आते हैं ये हमारे 4 टक्स आते हैं। तो यहाँ पे जब हम कटिंग करते हैं ब्लाउज़ की, जब कटिंग करते हैं तो यहाँ पे चेस्ट का 1/4 प्लस डेढ़ इंच लेते हैं। यहाँ पे कमर में हमें क्या करना पड़ता है, कमर का 1/4, जब हम कटिंग करते हैं तब कमर का 1/4 प्लस डेढ़ इंच जो है वो टक्स पॉइंट के लिए लेना पड़ता है और डेढ़ इंच जो है वो एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए लेना पड़ता है। तो कमर में इस तरह से नाप लेना पड़ता है। और गला जो है यहाँ से यहाँ तक नापना है और गले का मार्किंग जो है जितना आता है उतना आपको लेना है, बैक साइड में भी और फ्रंट साइड में भी। तो इतना ही है 4 टक्स ब्लाउज में, ज़्यादा तो कुछ है नहीं और कटिंग भी इसकी बहुत ही सिंपल है। तो अब इस तरीके से कटिंग करोगे, जैसे ये बेसिक लोगों के लिए मैंने ओरली समझाया है, जो चाहिए तो मैं कटिंग करके भी आपको बता सकती हूँ, लेकिन यहाँ पे मैंने ओरली मेजरमेंट कैसे लेनी है और कटिंग के बारे में थोड़ी सी टिप्स दी है कि फ्रंट में कितना बढ़ाना है, क्रॉस पट्टी कैसे लेनी है, बैक साइड में लंबाई में कितना बढ़ाना है और यहाँ पे आपको शोल्डर कैसे लेना है और गले का जो मार्किंग है वो कितने इंच पे देना है, तो वो मैंने इस वीडियो में बताया है। अब इस वीडियो में जो भी समझ में नहीं आया होगा, जैसे जिनको सिलाई का काम आता है उनको बहुत ही जल्दी समझ में आ गया होगा, लेकिन जो नए सिलने वाले हैं उनको थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है। आपको कटिंग चाहिए तो आप कमेंट्स करके बता सकते हैं, मैं उसके इस ब्लाउज़ का नाप लेकर आपको 4 टक्स ब्लाउज़ की कटिंग भी मैं आपको सिखाऊंगी। तो वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.